Hello everyone, this side advocate Jitendra Yadav, welcome to Target for IQ. आज हमारी नई सीरीज़ यानी कि इस कॉन्ट्रैक्ट पे चलेगी, यानी कि Indian contract act, भारतीय संविदा अधिनियम अठारह सौ बहत्तर, जिसमें से हम सेक्शन वन से लेके कॉन्ट्रैक्ट के सेक्शन 238 के एमसीक्यूज़ को सॉल्व करेंगे, जो कि मोस्ट इम्पॉर्टेंट हाईली चांसेस हैं कि आपके एग्ज़ाम में देखने को मिलेंगे। प्लीज़ आप इन, इनको इग्नोर ना कीजिएगा और इनकी कंसिस्टेंसी के साथ आप इनको रिवाइज़ कीजिएगा। तो आज हम क्वेश्चन नंबर वन से लेके फिफ्टी तक यानी कि कॉन्ट्रैक्ट की क्लास वन में हम इनको सॉल्व करेंगे और क्लास टू होगी हमारी फिफ्टी वन से हंड्रेड एम सी क्यू, यानी टोटल हमारे टॉप हंड्रेड एम सी क्यूज़ निकल के आएंगे सामने। आज हम टॉप फिफ्टी पढ़ेंगे और क्लास टू में हम टॉप फिफ्टी और पढ़ेंगे। इस तरीके से हमारा पूरा निचोड़ है, जो पूरा एक फ़िल्टर सीरीज़ की तरीके से हम फ़िल्टर जो एम सी क्यू निकाले हैं वो बहुत हेल्पफुल होने वाले हैं। इससे पहले की वीडियो सी आर पी सी की पढ़ चुकी हैं, एविडेंस की पढ़ चुकी हैं और टी पी ए की पढ़ चुकी हैं। आप इनको देखिएगा, इनमें से आपको बहुत सारी चीज़ें देखने को मिलेंगी। धीरे धीरे करके हम और भी सब्जेक्ट के लेके आएंगे। अगर जिसको जाएँ जितनी इंक्वायरी हैं प्लीज़ आप कमेंट सेक्शन में डाल दिए कि किस सब्जेक्ट के हमें और बनाने चाहिए, जिसके ज़्यादा कमेंट्स आएंगे जिस सेक्शन, जिस सब्जेक्ट के बारे में हम उसका और जल्दी डालेंगे। सो, बिना कुछ देर के हुए हम अपना शुरू करते हैं सीरीज़ को। क्वेश्चन नंबर वन है, भारतीय संविदा अधिनियम अठारह सौ बहत्तर लागू हुआ। ऑप्शन वन पच्चीस अप्रैल अठारह सौ बहत्तर को, ऑप्शन टू एक सितंबर अठारह सौ बहत्तर को, ऑप्शन थ्री एक जुलाई अठारह सौ बहत्तर को, ऑप्शन फोर ट्वेंटी फोर मार्च चौबीस मार्च अठारह सौ बहत्तर को। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन टू एक सितंबर अठारह सौ बहत्तर को। तो यहाँ से आपको मैं महीना याद कराने के ट्रिक बता दे रहा हूँ। सासे संविदा सासे सितंबर याद रखिएगा, तो आपको अठारह सौ बहत्तर तो याद रहेगा ही, बस आप महीने में कंफ्यूज होते हैं तो महीना आपको याद हो जाएगा। सात से संविदा होता है और सात से सितंबर होता है, तो इसको आप याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं, भारतीय संविदा अधिनियम अठारह सौ बहत्तर यानी कि बाईस लिखा है, यहाँ अठारह सौ बहत्तर होगा, यानी अठारह सौ बहत्तर, ठीक है। भारतीय संविदा अधिनियम अठारह सौ बहत्तर का निर्वचन खंड निम्न में उपबंधित है, धारा एक में, धारा दो में, धारा तीन में, ऑप्शन फोर उपरोक्त में से किसी में नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन टू धारा दो में। क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं, वचन के तत्वों की संख्या है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। <clears throat> तो question number sorry question number three देखते हैं, वचन वचन की तत्वों की संख्या है। ऑप्शन वन दो, ऑप्शन टू तीन, ऑप्शन थ्री चार, ऑप्शन फोर पाँच। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन वन दो, यानी वचन के तत्वों की संख्या दो है। क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं, निम्न में से कौन सा वाद सामान्य प्रस्तावना से संबंधित है? Option one Lalman Shukla versus Gauri Dutt, option two Carlill versus Carbolic Smoke Ball Company, option three कम दोनों यानी एक और दो, ऑप्शन फोर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन तीन, एक और दो दोनों। थोड़ा सा वॉइस में प्रॉब्लम आ सकता है क्योंकि आज थोड़ा सा गला मेरा ख़राब है, क्योंकि क्लासेस ली हैं तो बोलते बोलते थोड़ा सा गला ख़राब हो जाता है और इस समय एग्ज़ाम का प्रेशर भी है बच्चों के ऊपर, तो उनके एमसीक्यूज़ वगैरह और क्लासेस लेक्चर्स सारे हो रहे हैं, तो वॉइस थोड़ा सा मेरा गड़बड़ हो सकता है, तो इसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा। तो हम अपना क्वेश्चन नंबर फाइव को देखते हैं। निविदा यानी टेंडर आमंत्रित करने के लिए समाचार पत्र प्रकाशित सूचना, समाचार पत्र में प्रकाशित सूचना क्या होगी? ऑप्शन वन वार्ता के लिए आमंत्रण, ऑप्शन टू प्रस्तावना का आमंत्रण, ऑप्शन थ्री प्रस्तावना, ऑप्शन फोर वचन है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन टू प्रस्तावना का आमंत्रण। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं। लिस्ट वन एवं लिस्ट टू को सम्मिलित कीजिए एवं सही कोड चुनिए। तो इसमें हम सही चुनते हैं क्या क्या हो सकता है। कार्लिल ए है Carlill versus Carbolic Smoke Ball, ठीक है, तो इसका होगा वन, बड़े पैमाने का ऑफर यानी कि वन, ए का वन होगा। फिशर बनाम बेल ट्रीट करने का न्योता ऑप्शन टू होगा, नहीं सॉरी बी का टू होगा। और सी है टिन बनाम हाफ मैन एवं क्रमांक, तो इसका होगा क्रॉस ऑफर यानी कि फोर। और डी है हार्वे बनाम फैंसे, तो इसका होगा मूल्य का उद्धरण। तो इसका राइट आंसर होगा यानी कि इसका ये होगा, इसका दो होगा, इसका ये होगा और इसका ये होगा। तो इसका राइट आंसर होगा option one. Question number seven देखते हैं। Carlill versus Carbolic Smoke Ball Company का वाद संबंधित है केवल प्रस्ताव एवं स्वीकृति से, ऑप्शन टू केवल प्रस्ताव स्वीकृति एवं प्रतिफल से, ऑप्शन थ्री प्रस्ताव स्वीकृति प्रतिफल एवं बाजी करार से भी, ऑप्शन फोर केवल प्रस्ताव प्रतिफल एवं बाजी करार से। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन थ्री प्रस्ताव स्वीकृति प्रतिफल एवं बाजी करार से, यानी कि ये चारों चीज़ें होंगी, ये भी होगा, प्रस्ताव भी होगा, स्वीकृति भी होगी, प्रतिफल भी होगा, बाजी भी होगा। तो इसका राइट आंसर होगा option three question number seven का। क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं। एक प्रति प्रस्ताव है, एक आमंत्रण मानना, ऑप्शन टू एक प्रस्ताव की स्वीकृति, ऑप्शन थ्री एक वास्तविक प्रस्ताव की अस्वीकृति, ऑप्शन फोर एक सौदा। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन थ्री एक वास्तविक प्रस्ताव की अस्वीकृति। क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं, भारतीय संविदा अधिनियम की धारा टू डी यानी कि टू घा में किसकी परिभाषा दी गई है? ऑप्शन वन प्रस्ताव की, ऑप्शन टू स्वीकृति की, ऑप्शन थ्री वचन की, ऑप्शन फोर प्रतिफल की। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन फोर प्रतिफल। क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं, प्रतिफल हो सकता है केवल भविष्य में, केवल वर्तमान में, केवल भूतकाल में। ऑप्शन फोर भूतकाल, वर्तमान एवं भविष्य में। तो इसका राइट आंसर होगा प्रतिफल किसी भी अवस्था में हो सकता है, भूतकाल में भी, वर्तमान में भी और भविष्य में भी। क्वेश्चन नंबर इलेवन देखते हैं हम, जबकि वचनदाता की वांछा पर वचन ग्रहीता या कोई अन्य व्यक्ति कुछ कर चुका है या करता है या करने से प्रवृत्त रहता है, तब ऐसा कार्य या प्रवृत्त या वचन कहलाता है। ऑप्शन वन प्रस्तावना, ऑप्शन टू प्रतिग्रहण, ऑप्शन थ्री प्रतिफल, ऑप्शन फोर विधिपूर्ण उद्देश्य। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन थ्री प्रतिफल। आप ये जान लीजिए जिस भी टॉपिक पे क्वेश्चंस हमारे एमसीक्यूज बने हैं उसमें सारे क्वेश्चंस कवर किए गए। जैसे मान लीजिए आपके पास प्रतिफल का कोई क्वेश्चन आता है तो प्रतिफल से जितनी प्रोबेबिलिटी के क्वेश्चन बन सकते हैं वो सब सॉल्व किए गए हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखते हैं, वे वचन जो एक दूसरे के लिए प्रतिफल या प्रतिफल का भाग हों कहलाते हैं। ऑप्शन वन करार, ऑप्शन टू व्यतिकरी वचन, ऑप्शन थ्री संविदा, ऑप्शन फोर निष्पादित प्रतिफल। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन टू व्यतिकरी वचन। क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखते हैं, ऐसी संविदा जो विधि द्वारा लागू नहीं की जा सकती है वह है ऑप्शन वन वैध है, ऑप्शन टू अवैध है, ऑप्शन थ्री शून्य है, ऑप्शन फोर शून्यकरणीय है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन थ्री शून्य है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखते हैं, एक संविदा विधि द्वारा अपरिवर्तनीय हो जाने से अपरिवर्तनीय हो जाती है, यह कहलाती है क्या? ऑप्शन वन अपरिवर्तनीय संविदा, ऑप्शन टू शून्य संविदा, ऑप्शन थ्री शून्यकरणीय संविदा, ऑप्शन फोर संयोगिक संविदा। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन टू शून्य संविदा, यानी कि शून्य संविदा होगा ऑप्शन टू। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखते हैं, सही उत्तर को हमें इंगित करना है। तो हमारा क्वेश्चन है, एक शून्यकरणीय संविदा एक ऐसा करार है जो ऑप्शन वन उसके पक्षकारों में से केवल एक के विकल्प पर परिवर्तनीय है, ऑप्शन टू उसके पक्षकारों में से किसी के द्वारा भी परिवर्तनीय नहीं है, ऑप्शन थ्री उसके पक्षकारों में से किसी भी एक के द्वारा परिवर्तनीय है, ऑप्शन फोर केवल न्यायालय की अनुमति से ही परिवर्तनीय है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन वन उसके पक्षकारों में से केवल एक के विकल्प पर ही परिवर्तनीय है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखते हैं। जब दो पक्षकार टेलीफोन पर संविदा करते हैं तो संविदा उस स्थान पर पूर्ण मानी जाती है जहां पर प्रस्तावक स्वीकृति को सुनता है, ऐसा प्रावधान है। ऑप्शन वन <clears throat> संविदा अधिनियम की किस धारा में नहीं। ऑप्शन वन संविदा की किसी धारा में नहीं है, अपितु उच्चतम न्यायालय द्वारा निर्णित की गई है। ऑप्शन टू धारा दो में है, ऑप्शन थ्री धारा तीन में है, ऑप्शन फोर धारा चार में है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन वन संविदा अधिनियम की किसी धारा में नहीं अपितु उच्चतम न्यायालय द्वारा निर्णित की गई है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखते हैं। जब पक्षकार टेलीफोन पर संविदा जब पक्षकार टेलीफोन पर संविदा करते हैं तो वह ऑप्शन वन उपस्थिति में संविदा करता है, ऑप्शन टू अनुपस्थिति में संविदा करता है, ऑप्शन थ्री विवक्षित संविदा कहलाता है, ऑप्शन फोर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन वन उपस्थिति में संविदा कहलाता है। क्वेश्चन नंबर एटीन देखते हैं। निम्न में से कौन सा वाद वचनात्मक विबंध से संबंधित है? Option one Durga Prasad versus Baldev, option two Kedarnath versus Gauri Mohammad, option three Tweddle versus Atkinson, option four Dunlop pneumatic tyre versus company versus Selfridge and company. तो इसका राइट आंसर होगा option two Kedarnath versus Gauri Mohammad. Question number nineteen देखते हैं जो कि हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है। संविदा संबंध का सिद्धांत सर्वप्रथम लागू किया गया था। ऑप्शन वन डंठन बनाम पुले के बाद में, ऑप्शन टू ट्विडल बनाम एटकिंसन के बाद में, option three Price versus Easton के बाद में, option four Jordan versus Jordan के बाद में। तो इसका राइट आंसर होगा option two Tweddle versus यानी ट्विडल वर्सेस एटकिंसन के बाद में। Option sorry question number twenty देखते हैं, यानी कि मैचिंग वाला है। सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से हमें मैच करना है। तो ऑप्शन वन है टेलीफोन के द्वारा स्वीकृति की संसूचना, तो इसमें हम देखते हैं तो इसका होगा डेयरी, ये नहीं होगा सत्यव्रत गोस्वामी, तो इसका होगा ये टेलीफोन के द्वारा स्वीकृति सूचना होगा भगवान दास वर्सेस गिरधारी लाल, ठीक है। फिर बी है आपका पूर्वकालिक संविदा का भंग, तो ये आपका फोर होगा। और सी है आपका संविदा का नैराश्य सिद्धांत, यानी कि सत्यव्रत घोष होगा, और कपट होगा डेरी बनाम पीक। तो इस तरीके से हमने ये मैच कर लिया है। तो इसका हम मैच करते हैं, इसमें ऑप्शन जो हमारा निकल के आएगा वो होगा ऑप्शन ए तीन चार दो एक वाला, यानी ए का थ्री, बी का फोर, थ्री का सी का टू और डी का वन। ठीक है, इनको भी ट्रिक है कि याद करने की, मैं बता दूं। इनमें से जैसे हम एक ट्रिक को याद कर सकते हैं, कपट। ठीक है, तो कपट के क्या होता है, इसका होगा जैसे कपट का डी का वन करना है, ठीक है, ये वन है ही, तो कपट में डेयरी बनाम पीक आ रहा है, तो कपट मतलब डेयरी होती है दूध की, तो इससे हम ट्रिक से याद कर सकते हैं। दूध की डेयरी में क्या करते हैं लोग, कपट करते हैं, दूध में पानी मिलाते हैं, क्या करते हैं, कपट करते हैं। तो कपट डेयरी से संबंधित हो जाएगा, डेयरी वर्सेस बीक से। तो इस टाइप से आप केस लॉस इस टाइप से भी याद कर सकते हैं। मैं और भी वीडियोस बनाऊंगा सिर्फ केस लॉस को ट्रिक्स याद करने के लिए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन देखते हैं हम। बेलफोर वर्सेस वेलफोर निम्नलिखित सिद्धांत पर निदर्शनवाद है। ऑप्शन वन अपस्वीकृति, ऑप्शन टू संविदा का संविदा करने का आशय, ऑप्शन थ्री सप्रतिज्ञ निबंध, ऑप्शन फोर प्रत्यास्थापना। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन टू संविदा करने के आशय। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू देखते हैं। संविदात्मक संबंध यानी प्रिविटी ऑफ CONTRACT के सिद्धांत पर निम्नलिखित वादों में से कौन सा एक वाद है? तो ऑप्शन वन है Nash versus Inman, option two Durga Prasad versus Baldev, option three Dunlop versus Higgins, option three Dunlop pneumatic tyre versus Selfridge and company. तो इसको हम देखते हैं, इसका राइट आंसर होगा option four Dunlop pneumatic tyre company versus Selfridge and company. Question number twenty three देखते हैं। एडज वर्सेस लिंडसेल के वाद में निर्धारित नियम का अनुमोदन हाउस ऑफ लॉर्ड्स द्वारा किया गया था। Option one Dunlop versus Higgins में, option two Eliason versus Henshaw में, option three Powell versus Lee में, ऑप्शन फोर हाइडे वर्सेस रेंच में। तो इसका राइट आंसर होगा option one Dunlop versus Higgins में। ऑप्शन क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर देखते हैं। प्रस्ताव या प्रस्तावना की संसूचना पूर्ण होती है किसमें? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन वन जब उस व्यक्ति के ज्ञान में आता है जिसको वह किया गया था। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव देखते हैं। प्रतिग्रहण की सूचना प्रतिग्रहता के विरुद्ध तब पूर्ण होती है जब ऑप्शन वन यह प्रस्तावक के ज्ञान में आ जाती है, ऑप्शन टू उसकी संसूचना उसे दी जाती है, ऑप्शन थ्री यह पारेषण के अनुक्रम में कर दी जाती है, ऑप्शन फोर उसका प्रतिसंग्रहण करना प्रतिग्रहता के लिए असंभव हो जाता है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन वन उसके प्रस्तावना के ज्ञान में आ जाती है। क्वेश्चन वैसा ही है, बस घुमा दिया गया है, तो इसको आप ध्यान में रखिएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स देखते हैं हम।
निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है, इसमें से देखना है। ऑप्शन वन प्रस्तावना का प्रतिसंहरण हो सकता है, ऑप्शन टू सॉरी प्रस्तावना का प्रतिसंहरण हो सकता है किंतु स्वीकृति का नहीं, ऑप्शन टू स्वीकृति का प्रतिसंहरण हो सकता है किंतु प्रस्तावना का नहीं, ऑप्शन थ्री प्रस्तावना स्वीकृति का प्रतिसंहरणीय है, ऑप्शन फोर प्रस्तावना एवं स्वीकृति प्रतिसंहरणीय है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन थ्री, यानी कि प्रस्तावना और स्वीकृति का प्रतिसंहरणीय है, ना कि अप्रतिसंहरणीय। तो इसका राइट आंसर होगा option three. Question number twenty seven देखते हैं, एक प्रस्ताव को वचन में परिवर्तित करने के लिए क्या किया जा सकता है? ऑप्शन वन प्रस्ताव की स्वीकृति पूर्ण और बिना किसी शर्त के होनी चाहिए। ऑप्शन टू प्रस्ताव की स्वीकृति फेरबदल के साथ हो सकती है। ऑप्शन थ्री प्रस्ताव की स्वीकृति शर्त के साथ हो सकती है। ऑप्शन फोर प्रस्ताव की स्वीकृति पूर्ण फेरबदल के साथ या शर्त के साथ हो सकती है। तो इसका राइट आंसर देखेंगे, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन वन प्रस्ताव की स्वीकृति पूर्ण और बिना किसी शर्त के होनी चाहिए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट देखते हैं हम, निम्नलिखित में से कौन सा प्रस्तावना की वैध अस्वीकृति है? ऑप्शन वन जब प्रस्तावना के अज्ञानता में अस्वीकृति की गई है। ऑप्शन टू जब अस्वीकृति प्रचलित एवं न्यायोचित न्यायोचित रीत से दी गई है किंतु प्रस्तावक द्वारा विहित रीत से नहीं दी गई है। ऑप्शन थ्री जब अस्वीकृति प्रस्तावक द्वारा विहित रीत से दी गई है। ऑप्शन फोर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन थ्री जब अस्वीकृति प्रस्तावक द्वारा विहित रीत से दी गई है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन देखते हैं, संविदा अधिनियम की धारा दस के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा एक करार को संविदा में परिवर्तित करने हेतु आवश्यक नहीं है? ऑप्शन वन स्वतंत्र सम्मति, ऑप्शन टू संविदा करने की सक्षमता, ऑप्शन थ्री विधिपूर्ण प्रतिफल विधिपूर्ण उद्देश्य के साथ, ऑप्शन फोर करार के अनुबंधों की विनिश्चितता। तो इसका राइट आंसर देखते हैं, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन फोर करार के अनुबंधों की विनिश्चितता। क्वेश्चन नंबर थर्टी देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन संविदा के लिए आवश्यक नहीं है? ऑप्शन वन सक्षम पक्षकार, ऑप्शन टू वैध प्रतिफल, ऑप्शन थ्री वैध उद्देश्य, ऑप्शन फोर युक्तियुक्त निर्बंधन और शर्तें। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन फोर युक्तियुक्त, यानी कि ऑप्शन फोर युक्तियुक्त निर्बंधन एवं शर्तें। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन देखते हैं, एक अप्राप्त व्यय के साथ अथवा उसके द्वारा की गई संविदा है। तो इसका राइट आंसर देखते हैं क्या होगा। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन टू शून्य। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू देखते हैं, नाबालिग का करार प्रारंभ से ही शून्य होता है से संबंधित वाद है। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इसको आप जरूर देख के जाइएगा। तो इसका आंसर होगा मोहरी बीवी वर्सेस धर्मोदास घोष। ये बहुत इंपॉर्टेंट वाद है, प्रीलिम्स और मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है।
क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री देखते हैं, मोहरी बीबी वर्सेस धर्मोदास का वाद संबंधित है अवयस्क के संविदा से, संविदा के विकल्प विफलता से, संविदा कल्प से, संविदा का विखंडन से। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन वन अवयस्क संविदा से। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर देखते हैं, एक ही बात पर एक ही अर्थ से, सॉरी, एक ही बात पर एक ही अर्थ में मैतक्य का क्या अर्थ है? तो इसका राइट आंसर देखते हैं हम, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन थ्री, एक ही वस्तु के लिए एक ही अर्थ में करार होना। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव देखते हैं, एड आइडियम से क्या से तात्पर्य है? ऑप्शन वन उत्पीड़न, ऑप्शन टू स्वतंत्र सहमति, ऑप्शन थ्री समान भाव से सहमति, ऑप्शन फोर अनुचित दबाव। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन थ्री समान भाव से सहमति। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स देखते हैं, सहमति को स्वतंत्र कहा जाता है जब वह क्या होता है? तो इसका राइट आंसर है, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन फोर पार्टियों की स्वेच्छा से बनता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन देखते हैं, किसी संपत्ति का विधि विरुद्ध निरोध या निरोध करने की धमकी जो किसी व्यक्ति को करार कराने के आशय से हो, निम्नलिखित में से किस कोटि में आएगी? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन थ्री, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन थ्री प्रपीड़न। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट देखते हैं, संविदा अधिनियम मात्र मौन कपट नहीं जब तक कि वह बोलना कर्तव्य हो, जब तक कि उसमें मौन कपटपूर्ण है। ऑप्शन थ्री परिस्थिति में परिवर्तन अन्य पक्षकार के की नोटिस में लाया जाए। ऑप्शन थ्री इनमें से सभी। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन फोर इनमें से सभी। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कपट की कोटि में नहीं आता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन थ्री ईमानदारी से यह विश्वास करते हुए कि वह सत्य है और बिना यह जाने कि वह मिथ्या है कोई व्यपदेशन करना। क्वेश्चन नंबर फोर्टी देखते हैं, कपट और दुर्व्यपदेशन के संबंध में कौन सा कथन सही है? तो इसमें देखते हैं, पॉइंट वन है दोनों संविदा को शून्यकरणीय बनाते हैं। पॉइंट टू कपट दुष्कृति में नुकसानी के लिए वाद हेतु प्रस्तुत करता है। और पॉइंट थ्री है साधारण दुरुपयोग एक दुष्कृति भी है। तो इसका राइट आंसर देखते हैं, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन वन, एक और दो दोनों, ये दोनों ही सही होंगे। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन देखते हैं, स्वतंत्र सम्मति के बिना किया गया करार होता है। ऑप्शन वन सदैव शून्य, ऑप्शन टू सदैव शून्यकरणीय, ऑप्शन थ्री विधि विरुद्ध, ऑप्शन फोर या तो शून्य या तो शून्यकरणीय। तो इसका राइट आंसर हम देखते हैं, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन फोर या तो शून्य या शून्यकरणीय। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू देखते हैं, जब करार के दोनों पक्षकार तथ्य संबंधी बात पर भूल में हों तब करार। ऑप्शन वन परिवर्तनीय होगा, ऑप्शन टू शून्यकरणीय होगा, ऑप्शन थ्री शून्य नहीं होगा, ऑप्शन फोर शून्य होगा। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन फोर शून्य होगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री देखते हैं। आ और बा इस गलत विश्वास के साथ संविदा करते हैं कि एक विशिष्ट ऋण भारतीय परिसीमा विधि द्वारा वर्जित है। यह संविदा ऑप्शन वन वैध है, ऑप्शन टू शून्य है, ऑप्शन थ्री शून्यकरणीय है, ऑप्शन फोर अपरिवर्तनीय है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन वन वैध है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर देखते हैं। इनमें से कौन सा अनुबंध प्रभाव शून्य नहीं है? देखते हैं कौन सा प्रभाव शून्य नहीं है। ऑप्शन वन जिस अनुबंध से दूसरे को हानि होती है। ऑप्शन टू व्यापार में प्रतिरोधक का अवरोधक संबंधी अनुबंध है। ऑप्शन थ्री ऐसा अनुबंध जो नैसर्गिक न्याय के प्रतिकूल हो। ऑप्शन फोर ऐसा अनुबंध जिसमें इंग्लैंड में प्रचलित कानून के संबंध में भूल हुई हो। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन थ्री ऐसा अनुबंध जो नैसर्गिक न्याय के प्रतिकूल हो। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव देखते हैं। दो पक्षकार संविदा करते हैं, बाद में उन्हें ज्ञात होता है कि वह जिस कानून को लागू होना मान्य कर रहे थे तब भारत में लागू नहीं है, तो संविदा क्या होगी? ऑप्शन वन अवैध है, ऑप्शन टू शून्य है, ऑप्शन थ्री शून्यकरणीय है, ऑप्शन फोर है आपका इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे एक टाइपिंग एरर है, इसको हम क्वेश्चन ऑप्शन फोर कर लेते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन टू शून्य है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स देखते हैं। का अपनी पुत्री को उपपत्नी के रूप में रखने के लिए खा को भाड़े पर देने के लिए करार करता है। करार वैध होगा, करार नैतिक है, करार शून्य है क्योंकि अनैतिक है, बालिग पुत्री होने पर करार किया जा सकता है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन थ्री करार शून्य है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन देखते हैं। बा के लिए लोक सेवा में नियोजन प्राप्त करने का वचन आ देता है और आ को बा रुपये हज़ार देने का वचन देता है। अब आ और बा के मध्य करार है, तो कौन सा करार होगा इसमें? इसमें राइट आंसर देखते हैं, ये करार होगा आपका शून्य, ऑप्शन थ्री इसका right answer. Question number forty eight देखते हैं। लोक नीति अनियंत्रित यानी कि शैतान घोड़ा, यह कहा गया, किसने कहा? रिचर्डसन वर्सेस मेलिसवाद में कहा, ऑप्शन टू हार्वे बनाम फैंसीवाद में कहा, option three Felthouse versus बिंडलेवाद में, option four L S Mary versus William Clark के वाद में। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन वन रिचर्डसन वर्सेस मेलिसवाद में। क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन देखते हैं। सार्वजनिक कार्यालय के लाभों को बांटने के लिए किया गया करार है। ऑप्शन वन वैध है, ऑप्शन टू शून्य करनी है, ऑप्शन थ्री शून्य है, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन थ्री शून्य है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी देखते हैं हम।
एक करार विधि विरुद्ध अवैध है यदि वह ऑप्शन वन पंगमबाजी द्वारा की जाती है, ऑप्शन टू मुद्रा के बदले एक बच्चे का दत्तक ग्रहण है, ऑप्शन थ्री विवाह का अवरोधक है, ऑप्शन फोर व्यापक अवरोधक अवरोधक है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन टू मुद्रा के बदले एक बच्चे का दत्तक ग्रहण मुद्रा है। तो इसी के साथ हमारे टॉप फिफ्टी MCQs कवर हुए हैं, यानी कि हमारी क्लास टू अब जो आएगी उसमें फिफ्टी वन से लेकर हंड्रेड तक एमसीक्यू हमारे कवर हो जाए। इसी के साथ हमारा कॉन्ट्रैक्ट खत्म हो जाएगा। तो बहुत इजी वे में कम टाइम में आपके टॉप हंड्रेड MCQs ख़त्म होने जा रहे हैं, जो कि आप अपनी पढ़ाई का एक निचोड़ है, आपके बहुत हेल्पफुल होने वाला है। इसमें आपके अपनी सफलता को सुनिश्चित करेंगे। और अगली जो हमारी क्लास आएगी वो आप कमेंट्स बॉक्स में डाल दीजिएगा, क्योंकि हमारी तरफ से एक सीरीज़ बनेगी, वो टॉर्ट्स की बन सकती है या किसी और सब्जेक्ट की या कंपनी लॉ की या फिर आपके फैमिली लॉ की बन सकती है, तो आप उनको भी देख सकते हैं। तो आपको जो वीडियोस बनवानी है या जो आपको सीरीज़ देखनी है वो आप कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं। So thank you for watching.